इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं godha cabcon लिमिटेड के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ये शेयर कहाँ तक गिरेगा, क्या बाउंस बैक मारेगा, कब बाउंस बैक मारेगा, क्या इसके टारगेट्स रहने वाले हैं, आखिर इसमें गिरावट क्यों देखने को मिली है, क्या ये अभी और गिरेगा, सारे वगैरह वगैरह हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सो वीडियो को पूरा देखिएगा, काफ़ी इंटरेस्टिंग नॉलेजेबल वीडियो होने वाला है। जो लोग फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके अभी बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आएगा। सो दोस्तों, इस शेयर में काफ़ी अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली है। बहुत सारे लोग फंसे हुए हैं, वो परेशान हो रहे हैं कि सर ये शेयर गिरावट क्यों हुई है, कब ऊपर आएगा। सो मैं आपको बता दूं दोस्तों, आखिर इसमें गिरावट क्यों है हम वो जानने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे दोस्तों, मार्च क्वार्टर में आप देख रहे हो इसमें कितनी होल्डिंग है, sixty nine point five two percent की। और इससे पहले वाले क्वार्टर में हम देखते हैं दिसंबर में seventy two point five zero percent की होल्डिंग थी। तो एक तो सबसे बड़ा रीज़न यही रहा कि पिछले क्वार्टर में दिसंबर में जो होल्डिंग थी उसके बाद मार्च में प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग बेच दी थी, वो भी एक इसका फैक्टर है जिसकी वजह से इसमें गिरावट देखने को मिली। दूसरा रीज़न ये रहा इसमें कि इसमें कॉर्पोरेट एक्शन देखने को मिले थे, स्टॉक स्प्लिट हुआ था, ठीक है, बोनस भी इसमें हुआ था एक ही साल के अंदर 2022 में हुआ है, ठीक है। तो ये भी एक रीज़न रहा जिसकी वजह से इसमें ये गिरावट देखने को मिली थी। तो ये हो गया आपके दो तीन रीज़न जिसमें गिरावट देखने को मिली, जिसकी जिसकी वजह से, क्योंकि बोनस और स्प्लिट और शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर घटता है प्रमोटर्स की होल्डिंग का तो इससे गिरावट होती होती है शेयर मार्केट में, ठीक है। और भी इसके रीज़न है जो हम यहाँ पर जानने की कोशिश करेंगे। फिलहाल हम आ चुके हैं दोस्तों इस कंपनी के कुछ फंडामेंटल्स देख लेते हैं यहाँ पे, और टारगेट की बात हम इसके बाद में करेंगे। तो जैसे कि आपको पता है यहाँ पे एक रीज़न और रहा है इसका सबसे बड़ा, वो रीज़न ये है कि करंट प्राइस तो इसकी चल रही है आठ रुपये, आप देख सकते हो यहाँ पे, और अभी भी ये स्टॉक जो है ओवर वैल्यूड है। कंपनी के पास डेट भी है अच्छा खासा, चार करोड़ से दस से ज़्यादा का डेट है, और रिजर्व है केवल two point nine seven crore का। प्रमोटर्स के पास sixty nine point five percent की होल्डिंग है। सेल्स ग्रोथ सात साल की कुछ भी नहीं दिखा रहा है यहाँ पे, कैश भी नहीं है कंपनी के पास, ठीक है। और अच्छी बात है कंपनी के पास एसेट्स काफ़ी अच्छे, चौबीस करोड़ के एसेट्स हैं और करंट लाइबिलिटी कम ही है। इसके अलावा एक रीज़न और है गिरावट का, जो कि आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर आप देखोगे मार्च दो हज़ार बीस, मार्च दो हज़ार इक्कीस से छब्बीस पॉइंट थर्टी वन करोड़ की सेल्स से तेरह हुई, फिर तेरह पॉइंट सेवन फोर हुई, तेरह पॉइंट फाइव थ्री हुई, सिक्स पॉइंट टू एट हुई, one point seventy seven eight हुई। तो दोस्तों प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग घटाई और उसके अलावा सेल्स में भी कंटिन्यूसली गिरावट देखने को मिली। और अगर प्रमोटर्स इस बार भी अपनी होल्डिंग घटाते हैं या फिर सेल्स क्वार्टरली रिजल्ट अगर सही नहीं आता है तो भी दिक्कत होने वाली है, तो भी इसमें और गिरावट देखने को मिल सकती है। और क्वार्टरली रिजल्ट मैं आपको बता दूं दोस्तों, सत्ताईस तारीख को इसका क्वार्टरली रिजल्ट है, यही सत्ताईस तारीख ट्वेंटी सेवन जुलाई को। तो एक बार क्वार्टरली रिजल्ट का वेट कीजिएगा, फ्रेश एंट्री की कोई ना कोशिश करे इसमें, बहुत ही ओवर वैल्यू स्टॉक है दोस्तों।
तो इसके अगर हम टारगेट की बात करते हैं, एक्चुअली में कंपनी करती क्या है, तो यहाँ पर आप देखोगे godha cabcon in and insulation limited is engage in the manufacturing of electronic cables and conductor, insulated wire and cable made of steel, copper and aluminium. Aluminium, copper और स्टील के ये क्या है, केबल्स वगैरह और इंसुलेशन वगैरह, कंडक्टर वगैरह बनाती है, ठीक है। तो बहुत ही छोटी कंपनी है दोस्तों, रिस्की कंपनी है ये, और डेट भी है कंपनी के पास, लेकिन हाँ प्रमोटर्स की होल्डिंग काफ़ी अच्छी है, लेकिन उससे कुछ होने वाला नहीं है, कंपनी की सेल्स में ग्रोथ नहीं हो रही है। इसके अगर हम टारगेट्स की बात कर लें दोस्तों, तो यहाँ पर हम टारगेट पे आ चुके हैं अपने, यहाँ पर हम टारगेट्स की बात करेंगे इसके। तो अभी हम इसके टेक्निकल चार्ट में हम देख सकते हैं यहाँ पे कि इसमें एक सपोर्टिंग लेवल है, यहाँ पर एक सपोर्ट लेवल है इस शेयर का, जो यहाँ पर इसमें दिखा रखा है। देखो ये वाला और ये वाला, ठीक है, ये एक सपोर्टिंग लेवल है। यहाँ से क्या है, शेयर बाउंस बैक मार रहा है अपने आप में, ठीक है। देखो यहाँ पर बाउंस बैक मारा था, फिर इसने यहाँ पर बाउंस बैक मारा, फिर इसमें थोड़ी सी गिरावट हुई, फिर यहाँ पर आ गया। ये यहाँ पर क्या है, ये यहाँ पर जो है डॉटेड लाइन जो है ये रेजिस्टेंट का काम कर रही है, ठीक है। यहाँ से क्या है, शेयर ऊपर नहीं जा पा रहा है, ठीक है, फिर यहाँ के रुक गया है। तो अगर क्वार्टरली रिजल्ट अगर सही आता है और प्रमोटर्स अपनी होल्डिंग नहीं बेचते हैं, उतनी ही रखते हैं, तब भी ये शेयर जो है आपको ऊपर जाता हुआ नज़र आ सकता है। और इसका फर्स्ट टारगेट रहेगा दोस्तों, करंट प्राइस तो आपने देख के लिए आठ रुपये के आसपास चल रहा है। फर्स्ट टारगेट इसका आठ रुपये अस्सी पैसे, अस्सी से आठ रुपये अस्सी पैसे तक रहेगा फर्स्ट टारगेट। और सेकंड टारगेट जो रहेगा इसका वो रहेगा आपका साढ़े नौ रुपये के आसपास, ठीक है। तो फर्स्ट टारगेट आठ रुपये अस्सी पैसे के आसपास और सेकंड टारगेट साढ़े नौ रुपये के आसपास जहाँ तो वो नज़र आ सकता है ये, ठीक है दोस्तों। तो ये एक आइडिया था, मतलब टेक्निकल चार्ट के बेस पे ये एक आइडिया है जिसकी वजह से हम हम बोल रहे हैं कि साढ़े आठ के आसपास और सेकंड टारगेट साढ़े नौ के आसपास ही जाता नज़र आ सकता है, ठीक है। तो एक बार हम इसके चार्ट को और देख लेते हैं कि इसने क्या परफॉर्मेंस किया है दोस्तों। तो यहाँ आ चुके हैं हम इसके स्क्रीन पर, इसके चार्ट पर। फ्राइडे वाले दिन इसमें पाँच परसेंट का अपर सर्किट लगा हुआ है, साढ़े चार परसेंट का। मैक्सिमम चार्ट में ओपन करता हूँ तो यहाँ आपको देखने को मिलेगा कंपनी ने काफ़ी अच्छा खासा रिटर्न दिया है। 2020 से अब तक कंपनी आपको हज़ारों परसेंट का, तेरह सौ सैंतालीस परसेंट का रिटर्न निकाल के दे चुकी है। तो कंपनी ने अच्छा खासा रिटर्न निकाल के दिया था। तो ये भी एक सबसे बड़ा रीज़न था कि जब भी कोई कंपनी अच्छा खासा रिटर्न निकाल के देती है तो उसमें गिरावट देखने को मिलती है। पेनी शेयर में तो ज़्यादातर ये होता ही होता है और कम से कम तीस चालीस पचास परसेंट की गिरावट देखने को मिलती है। तो एक तो रिटर्न दिया, उसके बाद ये गिरावट हुई, उसके बाद कॉर्पोरेट कॉर्पोरेट एक्शन हुए, सेल्स में गिरावट हुई, कंपनी में प्रमोटर्स ने होल्डिंग बेची, ये कुछ मेजर पॉइंट्स हैं जिसकी वजह से गिरावट देखने को मिली है। सो जिन लोगों के पास ये शेयर है, जिन्होंने हाई पर बाय किया था, यहाँ पर कहीं पर बाय किया था, ठीक है, हाई पे, तो आप इसको अभी बेचने में कोई फ़ायदा नहीं है। यहाँ पे आप देखो कम से कम आपको सत्तर अस्सी परसेंट का लॉस हो रहा होगा, तो अब लॉस बुक करने से कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। आप तो होल्ड कर सकते हो और जो लोग फ्रेश एंट्री की सोचते हैं वो अभी फ्रेश एंट्री ना करें, ठीक है, अभी कोई ज़रूरत नहीं है इसमें फ्रेश एंट्री करने की। सो वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आता रहेगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों एंड सब्सक्राइब नाउ.